आज है 27 दिसंबर 2023, दिन बुधवार। Welcome back to Clean News MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। फेसबुक पेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। CM Dr. Mohan Yadav ने समीक्षा बैठक में लिया बड़ा फैसला, बीआरटीएस हटाने पर बनी सहमति। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव की अध्यक्षता में मंत्रालय में हुई बैठक में भोपाल में बीआरटीएस को हटाने पर सहमति बनी। जनप्रतिनिधियों और वरिष्ठ अधिकारियों की बैठक में बीआरटीएस के कारण यातायात में उत्पन्न हो रही विभिन्न दिक्कतों पर विस्तृत चर्चा हुई, जिसके बाद ये सहमति बनी। भाजपा ने एक दशक के बाद जबलपुर से दिया कैबिनेट मंत्री। जबलपुर से मंत्रिमंडल में जगह मिलने को लेकर हर साल मांग उठी, लेकिन 2023 में सरकार ने जनता की आवाज सुनी। एक दशक के बाद जबलपुर को भाजपा ने कैबिनेट मंत्री दिया है। 2013 के बाद से जबलपुर को कैबिनेट मंत्री भाजपा सरकार में नहीं मिला था। इसके लिए लगातार मांग उठती रही। विधायक तक सरकार से इस मामले पर कई बार शिकायत कर चुके थे। अब जबलपुर पश्चिम से नवनिर्वाचित विधायक राकेश सिंह को कैबिनेट में जगह मिली है। स्मार्ट सिटी में भाजपा महिला मोर्चा शुरू करेगा स्मार्ट वुमेन अभियान। विधानसभा में भाजपा की बड़ी जीत की वजह मोर्चा और प्रकोष्ठों के द्वारा अपने अपने लक्षित वर्ग को साधने के लिए किए प्रयास भी रहे। चुनाव में भाजपा को 230 में से एक सीटें मिलने से उत्साहित मोर्चा प्रकोष्ठों ने नए अभियानों और कार्यक्रमों के साथ लोकसभा चुनाव की तैयारियां शुरू कर दी हैं। महिला मोर्चा प्रदेश के सभी स्मार्ट सिटी में प्रबुद्ध वर्ग की महिलाएं जैसे डॉक्टर, इंजीनियर, प्राध्यापक, विज्ञानी को पार्टी से जोड़ने के लिए स्मार्ट वुमेन अभियान शुरू करने जा रहा है। कैबिनेट की मीटिंग हुई खत्म, विभागों के बंटवारे सहित इस मुद्दे पर हुई चर्चा। CM Dr. Mohan Yadav cabinet की पहली बैठक मंत्रालय में हुई। इस बैठक में विभागों के बंटवारे को लेकर चर्चा की गई। इसके साथ ही आने वाले दिनों के लिए रोड मैप भी तैयार किए गए। इसके अलावा सीएम ने मंत्रियों से सरकार की प्राथमिकताओं के बारे में चर्चा की। नए साल के पहले बटरफ्लाई पार्क में पर्यटकों की भीड़। एमपी के खंडवा स्थित बटरफ्लाई पार्क में नए साल के मद्देनजर लोग बड़ी संख्या में पहुंच रहे हैं। यहां खूबसूरत तितलियां लोगों का मन मोह रही हैं। चारखेड़ा में इंदिरा सागर के जलाशय के बैक वाटर किनारे विकसित किए जा रहे बटरफ्लाई पार्क में नए साल पर भी बड़ी संख्या में पर्यटकों के पहुंचने की उम्मीद है। मध्य प्रदेश के जिले में आया भूकंप, कई जगहों पर महसूस किए गए झटके। मध्य प्रदेश के सिंगरौली जिले में भूकंप के झटके महसूस किए गए। मंगलवार दोपहर दो बजकर पचास मिनट पर भूकंप आया। रिएक्टर स्केल में इसकी तीव्रता तीन दशमलव तीन नापी गई है, जिसके बाद जिले में हड़कंप मच गया। लोग अपने अपने घरों से बाहर निकल गए।
कोरोना के नए वेरिएंट जेएन पॉइंट वन ने बढ़ाई स्वास्थ्य विभाग की चिंता। भोपाल में कोविड के नए वेरिएंट जेएन पॉइंट वन के चार एक्टिव मरीज हैं, जिनमें से एक अस्पताल में भर्ती है। इधर कोरोना के बढ़ते मामले से स्वास्थ्य विभाग भी अलर्ट मोड पर आ गया है। विदेश यात्रा करने वाले लोगों पर खास नजर रखी जा रही है। अस्पताल में दवाइयों की सप्लाई का काम पूरा कर लिया गया है। वहीं एक्स्ट्रा बेड की सारे इंतजामात पूरे कर लिए गए हैं। सीएम का निर्देश, बोले वीआईपी दौरे पर जनता को ना हो तकलीफ। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने मंगलवार सभी संभागों के प्रभारी अधिकारियों के साथ बैठक की। इस दौरान उन्होंने स्पष्ट निर्देश दिए हैं कि प्रदेश में सरकार की योजनाओं का सुदृढ़ रूप से क्रियान्वयन हो, जिसकी सतत मॉनिटरिंग की जाए। इस बैठक के दौरान CM mohan yadav ने स्पष्ट निर्देश देते हुए कहा कि इस बात का खास ख्याल रखा जाए कि वीआईपी दौरे के दौरान आम जनता को किसी तरह की परेशानी न हो। गोपालकों से काफी कम दाम में दूध की खरीदी, लोगों को महंगे दामों पर बेच रही कंपनीज। सीहोर कलेक्ट्रेट पहुंचकर गोपालक किसानों ने ज्ञापन दिया है। दूध कंपनीज पर काफी कम दाम में दूध खरीदकर लोगों को महंगे दामों पर दूध बेचने का आरोप गोपालकों ने लगाया है। पशु चारा दाने की बढ़ती कीमतों से हैरान गोपालक किसानों को अब दूध के गिरते दामों ने परेशान कर दिया है। अब मोहन कैलाश गुट का सूत्रपात, बदलने लगे राजनीतिक समीकरण। जो नेता सत्ता में बड़ी भूमिका में रहते हैं तो जनप्रतिनिधि, पदाधिकारी, नेता उनसे जुड़ना पसंद करते हैं। भाजपा की राजनीति में बीते तीस वर्षों से हमेशा एक गुट मजबूत स्थिति में रहा और उस गुट से जुड़े नेता फायदे में रहे। अठारह साल के बाद मध्य प्रदेश में शिवराज तोमर गुट का सूर्यास्त हुआ और मोहन कैलाश गुट का सूत्रपात। पूरक परीक्षा से दो घंटे पहले बीकॉम के विद्यार्थी फॉर्म भरने पहुंचे, बीस में से तेरह को मिली अनुमति। देवी अहिल्या विश्वविद्यालय की छात्र सुनवाई में एक दर्जन छात्र छात्राएं ऐसे पहुंचे जिनकी पूरक परीक्षा दो घंटे बाद शुरू होनी थी, मगर इन्होंने परीक्षा का आवेदन जमा नहीं किया। छात्रों ने अधिकारियों से गुहार लगाते हुए आवेदन के लिए विशेष अनुमति मांगी। Jabalpur में जिला शिक्षा अधिकारी पर कार्रवाई, वित्तीय अधिकार पर लगाए रोक। लगातार कोर्ट की अवमानना करने के चलते स्कूल शिक्षा विभाग ने Jabalpur जिला शिक्षा अधिकारी के वित्तीय अधिकारों पर रोक लगाते हुए उनके खिलाफ कार्रवाई की। इधर जिला शिक्षा अधिकारी के खिलाफ कार्रवाई होने के चलते अब शिक्षकों और स्टाफ का वेतन अटक गया, जिसको लेकर शिक्षा विभाग के कर्मचारी और अधिकारी परेशान हो रहे हैं। जानकारी के मुताबिक जिला शिक्षा अधिकारी घनश्याम सोनी लगातार न्यायालय की अवमानना कर रही थी। एक सौ तिरसठ विधायकों को संगठनात्मक प्रशिक्षण देगी भाजपा। मोहन मंत्रिमंडल सहित एक सौ तिरसठ विधायकों को भाजपा संगठनात्मक प्रशिक्षण देगी। इसके लिए जल्द ही प्रदेश भाजपा कार्यालय में प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। प्रदेश भाजपा अध्यक्ष विष्णुदत्त शर्मा ने स्पष्ट कर दिया है कि चाहे वो मुख्यमंत्री हों, मंत्री हों या विधायक, सब पार्टी में कार्यकर्ता हैं और पार्टी की विचारधारा के अनुरूप ही वो कार्य करेंगे।
धान खरीदी मामले में फर्जी उपार्जन केंद्रों की चल रही जांच, लाखों क्विंटल माल बरामद। धान खरीदी को लेकर फर्जी उपार्जन केंद्रों की जांच के लिए जो भोपाल से 10 टीम जबलपुर आई हुई हैं, वो रविवार से जांच कर रही हैं। एक दर्जन से अधिक गोदाम में टीम के द्वारा जांच की गई, जहां प्रारंभिक रूप से लगभग छह गोदाम में धान का स्टॉक बड़ी मात्रा में मिला है। सिक्स लेन का दबाव झेल रही दो लेन इंदौर नेमावर सड़क। इंदौर को हरदा होशंगाबाद बैतूल नागपुर से जोड़ने वाली इंदौर नेमावर सड़क अपने उद्धार की राह देख रही है। इस सड़क पर फोर और कभी कभी सिक्स लेन की तरह यातायात का दबाव होता है, लेकिन सड़क टू लेन है। खस्ता हालत इस सड़क पर भारी यातायात के बीच शहरी आबादी का हिस्सा भी जुड़ा है। पीसीसी चीफ जीतू पटवारी ने कांग्रेस प्रदेश कार्यकारिणी भंग की, जल्द बनेंगे नए पदाधिकारी। प्रदेश कांग्रेस की कार्यकारिणी भंग कर दी गई है। ये फैसला प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी ने पार्टी के नवनियुक्त प्रदेश प्रभारी भंवर जितेंद्र सिंह की अध्यक्षता में हुई समीक्षा बैठक के बाद लिया। हालांकि भंवर जितेंद्र सिंह ने कहा कि आगामी आदेश तक जिला अध्यक्ष और जिला प्रभारी काम करते रहेंगे। दस से ज्यादा दवा कंपनीज में कफ सिरप में इस्तेमाल हो रहे कच्चे माल की जांच। खांसी की दवा पर केंद्र के अलर्ट के बाद अब इंदौर में भी जांच तेज हो गई। पांच दिनों में central drug standard control organisation के अधिकारियों ने इंदौर में दस से ज्यादा दवा कंपनीज की जांच कर ली है। कंपनीज से कफ सिरप में इस्तेमाल हो रहे कच्चे माल का रिकॉर्ड लिया गया। इस बीच दवा निर्माताओं के संगठन फेडरेशन ऑफ फार्मा एंटरप्रेन्योर्स ने दवा निर्माताओं के लिए गाइडलाइन जारी कर दी। ग्वालियर में नहीं होगा भारत अफगानिस्तान का मैच, अब बीसीसीआई ने एमपी के इस स्टेडियम को चुना। मध्य प्रदेश के ग्वालियर में कड़ाके की ठंड का कहर देखने को मिल रहा है। इसका असर नए साल में 14 जनवरी को संभावित भारत अफगानिस्तान टी ट्वेंटी मैच पर पड़ा। बीसीसीआई टीम की निरीक्षण रिपोर्ट में कड़ाके की ठंड, घने कोहरे और शाम को पड़ने वाली ओस ने नवनिर्मित शंकरपुर स्टेडियम में मैच का आयोजन कराने की संभावना को खत्म कर दिया। टिकट बुक होने के बाद ट्रेन रद्द नहीं कर सकेगा रेलवे, 26 हफ्ते पहले करना होगा ऐलान। बिना पूर्व प्लानिंग के अचानक ट्रेन के निरस्त करने को लेकर रेलवे बोर्ड ने सख्त रुख अपनाया। बोर्ड ने एनईआर समेत सभी क्षेत्रीय जोन को पत्र लिखकर कहा कि ट्रेन का निरस्तीकरण 26 सप्ताह पहले करें। टिकट की बुकिंग हो चुकी है तो उन तारीखों में ट्रेन निरस्त नहीं कर सकेंगे। अपरिहार्य स्थिति में ये व्यवस्था लागू नहीं होगी। ये व्यवस्था सिर्फ रूटीन कार्य के लिए होने वाले निरस्तीकरण से संबंधित है। हर महीने कैशबैक, सात परसेंट ब्याज सब्सिडी, बिना गारंटी के पचास हजार लोन दे रही सरकार। केंद्र सरकार ने कोरोना काल में कई ऐसी पहल की थी जिसके जरिए लोगों को आर्थिक मदद करने की कोशिश की गई। ऐसी ही एक कोशिश प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि के जरिए की गई। एक वर्ष की अवधि के लिए बिना किसी गारंटी के दस हजार रुपए तक का लोन मिलता है। समय पर इस लोन का रीपेमेंट करने पर बीस हजार रुपए लोन की दूसरी और पचास हजार रुपए लोन की किश्त की सुविधा मिलेगी।
सरकार एमएसपी से ज्यादा पर खरीदेगी तुअर दाल, तीन दिन में किसानों के खाते में आएगा भुगतान। केंद्र सरकार किसानों को जल्दी एक और तोहफा देने जा रही है। खबर यह है कि सरकार ने एमएसपी यानी न्यूनतम समर्थन मूल्य से ज्यादा पर किसानों से खरीफ की फसलें खरीदने का फैसला किया। इतना ही नहीं, पहली बार दाल की खरीदी की रकम किसानों के सीधे बैंक खाते में पहुंचेगी। सरकार ये सुनिश्चित करना चाहती है कि किसानों को तुअर का मौजूदा बाजार भाव मिले। 18 करोड़ रुपए से अधिक है एमपी के मंत्रियों की औसत संपत्ति, तीन पर गंभीर आपराधिक प्रकरण। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव और उनके मंत्रिमंडल के सदस्यों की औसत संपत्ति अठारह दशमलव पांच चार करोड़ रुपए है। इकतीस में से तीस यानी सत्तानवे प्रतिशत मंत्री करोड़पति हैं। मंत्रिमंडल में सर्वाधिक संपत्ति वाले मंत्री रतलाम के चैतन्य कश्यप हैं। उनकी कुल संपत्ति दो सौ छियानवे करोड़ रुपए है। सबसे कम संपत्ति गौतम टेटवाल की नवासी दशमलव छह चार लाख रुपए है। न्यू ईयर सेलिब्रेशन न बन जाए कोविड सुपर स्प्रेडर। देश भर में कोरोना के नए वेरिएंट जेएन पॉइंट वन के जैसे जैसे मामले सामने आ रहे हैं, उससे भीड़भाड़ वाली जगहों में इसके तेजी से फैलने की आशंका है। शिमला में बहत्तर घंटे में पचपन हजार से ज्यादा गाड़ियां दाखिल हुई। यहां अगर चूक हुई तो ये भीड़ कोरोना के सुपर स्प्रेडर बन सकती है। विनेश फोगाट वापस करेंगी मेजर ध्यानचंद खेल रत्न और अर्जुन अवार्ड। दिग्गज पहलवानों का डब्ल्यूएफआई के पूर्व अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ विरोध जारी है। इस बीच विनेश फोगाट ने अपने अवार्ड वापस करने का ऐलान किया। फोगाट ने पीएम मोदी को पत्र लिखकर कहा कि मैं अपना मेजर ध्यानचंद खेल रत्न और अर्जुन अवार्ड वापस कर रही हूं। इस हालत में पहुंचाने के लिए ताकतवर का बहुत बहुत धन्यवाद। भारत के अलग अलग शक्तियों के जरिए आईएनएस इम्फाल का हुआ निर्माण। इस युद्धपोत का नाम इम्फाल रखा गया है, जो नॉर्थ ईस्ट की ग्लोरी को दर्शाता है। आईएनएस इम्फाल विशाखापट्टनम क्लास के अंतर्गत आता है। आईएनएस इम्फाल पर ब्रह्मोस एयरफोर्स ने ब्रह्मोस मिसाइल लॉन्च की। भेल ने मीडियम रेंज मिसाइल लॉन्च की। इसके अलावा कई सारे स्टार्टअप्स भी इसके निर्माण में शामिल हैं। तो ये थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।